नमस्का में दूसरों मेरे नमक्षमाम जानते हैं मेरे चानल है यूट्यूब के उपर बहुत ही इंपॉर्टन वीडियो है अगर आप सच्छे हिंदुस्तानी हो पांस मिन्ट जिन्दगी के देदो हैंटा वाइरस क्या है कैसे फैल रहा वो समझाओंगा एक चीज़ समझे ल तो उसके लिए एक बहुत बड़ा फैक्ट है कि उसके इसके नदर single standard RNA उसका जेनटिक मठीरिल है हमारे इंसानों के अंदर DNA होता है जेनटिक मठीरियल, double standard होता है आम आदमे के लिए कोई tension की बात नीकिए चीजे कर देती हैं, वोले तो, अगर आपको बुखार है तो उसे बुखार होता है, लेकिन, आपको एक से जादा चीजेship ऐसे जब बॉडबू पार्ट्स को और रही है तब उसे कहते है syndrome, यह फैले बूट सारे Sharing पहले चीज़, दो चीज़ हैं, एक चीज़ समझो, कोरोना भी पहले आ चुक है दुनिया में, एक ये फैमिली होती है, हेंटा वाइरस की भी फैमिली है, जो पहले आ चुकी है, जो पहले आता था, वो करता था हीमरल फीवर और रीनल सिंड्रोम, हीमरल, हीमर का मतलब होता है blood related fever आपकी body के अंदर से खून निकलने लग जाएगा internal bleeding होने लग जाएगी इस virus के अंदर दूसरी चीज है renal syndrome renal arteries होती है उन arteries के अंदर से internal bleeding और vascular leakage शुरू हो जाएगी बोले तो आपका अंदर ये अंदर body के खून निकलते रहेगा जिस वज़े से क्या हो सकता है blood pressure हो उसकी बात है हम आगे गरेंगे point is pulmonary syndrome pulmonary का मतलब होता है hurt आपके दिल से related syndrome है होता क्या क्या है इधर आओ can result in क्या क्या कर सकता है पहले बात तो इससे हो क्या सकता है kidney failure simple सी बात है इंसान का kidney failure हो सकता है दूसरी चीज internal bleeding और vascular leakage क्या हो सकती है internal bleeding इंसान को अंदर इंदर खून और vascular leakage आपकी vessels भी leak कर जाए symptoms symptoms सुनो बहुत द्यान से सबसे पहला fatigue आपके क्या हो जाता है fatigue का मतलब क्या होता है कि आप थकान हो रही है chills थंड लगना बुखार आपको रहा है low blood pressure बहुत बड़ा syndrome का यह आपका जानते हो low blood pressure weakness एक नव से body के नवर weakness आन लग जाती है abdominal pain पेट में दर्द होना शुरू हो जाता है और आखिर में dizziness यह common से हैं जो कि आपको symptoms दिखेंगे point is कुछ ऐसे myth है जो इंडिया में बोले जारे है जिनको मैं अब भी debunk करता हूँ myth पे आते हैं क्या myth है सबसे पहला it spreads via air क्या यह air से फैलता है बिल्कुल भी नहीं air से यह बिल्कुल भी नहीं फैलता आस्मान से हवा में नहीं जाएगा दूसरी चीज spreads person to person coronavirus की तरह यह person to person जाता है बिल्कुल भी नहीं coronavirus की तरह एक बंदे है दूसरे बंदे को नहीं हो सकता है तो होता कैसे है होता कैसे है वो यहाँ पे लिखाव है कैसे होता है coming in contact with saliva थूक, urine, मलब सुसू और fecus यानि potty of rodent rodent क्या होता है rodent होता है चुवा अगर एक चुवे की आप potty के साथ contact में आयो आप उसकी सुसू के साथ contact में आयो यहाँ तक कि उसकी थूक के साथ contact में आयो तब आपको hantavirus हो सकता है और कैसे हो सकता है by biting of rodent अगर आपको काट लेगा एक चुवा तो आपको हो सकता है hantavirus अगर आपके खाने के अंदर हलकी सी चुवे की गर गई है potty तो फिर आपको हो सकता है hantavirus ठीक है जी तो ऐसे spread होता है यह आखिर में एक मित है यह एक इंडिया में आ चुका है सबसे बड़ा मित है इंडिया में यह अभी तक नहीं आया है पांच cases होए है चाइना के अंदर एक की मौत हो चुकी है बाकी चार के अंदर अभी भी hantavirus present है वो जिन्दा है आकरी चीज यह बहुत important है समझना जिसे समझोगे तो आप पागल हो जाओगे mortality rate किते percent लोग मर रहे है 38% का factor है बोले तो अगर 100 लोगों को hantavirus होता है तो around 38 लोग मर जाएंगे on the other hand coronavirus जो भी फैल रहे उसका क्या है mortality rate केवल मात्र 2-3% मात्र 2-3% और उधर है 38% समझ रहे हो अगर 100 लोगों को रोगा तो 2 मरेंगे लेकिन अगर 100 लोगों को हो गया hantavirus तो 38 लोग मर जाएंगे बहुत ही बड़ी महामारी फैल सकती है इसको हमें रोकना पड़ेगा आकरी चीज prevent कैसे करते हैं इदर से दिखाता हूँ prevent कैसे कर सकते हैं सबसे पहला contact with rodent को रोक दो चूहे के साथ आपको contact नहीं होना चाहिए आपके उसमें खाने में किसी भी चीज में ना वो आपको काटे ना आपको सलाइवा urine और feces यानि potty, susu और थूक के साथ contact नहीं होना चाहिए कैसे होगा जब आप उसकी population को रोकोगे अगर आपके घर के इंदर चूहा नहीं होगा तो आप बच सकते हो हैंटा वाइरस से एक चीज़ समझो अभी इंडिया में नहीं है तो अगर आपको ये symptoms हो रहे हैं तो आपको tension लेने के जूरूद नहीं है कि आपको हैंटा वाइरस है मैं daily upload करूँगा आप लोगों के लिए आपकी सेवा में मैं हाजर हूँ मैं आप लोगों का support चाहतूँ जाथ साथ इस वीडियो को फैलाओ यार subscribe करवाओ लोगो को ताकि जाथ साथ लोग हमारा channel देख सके और इस देश के अंदर जो भी हमारी दिक्कत हो रही है उससे हम आगे बढ़ सके यह था अक्षर शर्मा मेरे साथ है camera man अंतरिक शर्मा यह हमारा channel है अक्षर शर्मा और यह है जमना पाली production के तरह से वीडियो जै भारत जै हिंद